हलो दोस्तों आज आवाए हैं घूमने जो कि बगीचे में घूमने आये हैं यह देखी बगीचा और यहां हम देख रहे हैं कुछ खाने को मिल रहा है कि नहीं कि नजारा देखिए बढ़िया है कि यह देखिए चल रहे हैं धेरे धेरे बेल की तरफ साइध बेल मिल जाए हमें बेल की तरफ चलते हैं क्योंकि गर्मी को मौसम है अब बेल गिर रहा होगा इस समय क्योंकि अब गर्मी आ रहा है ना तो बेल अब सुरू इस्टार्ट हो जाता है तो चलते हैं बेल की तरफ के लिए यह जोन गोला गोला दीख रहा है यह सर बेल ही लगे हुए हैं अब है कि और यह बेल की हर एक चीज काम में आता है वे काम में आता उसके पत्तीय काम में आते हैं उसके जबशाला सब नहया कॉइन देखिए बेल are के एक बेल है की गिरा हुआ है जो पक को गिर जाता है लेकिन अब कठोर बहुत है उपर छे देखिए है देल और नजारा देख लीजिए चारो तरब को नजारा नजारा बढ़िया है देखिए है गीरे हुए है इस वाजे से मुझे तोल नहीं चरड़ने को जरूरत है ये देखिए है ये बकते हुए है ये खराब भी होते है आयल ये पटा हुआ है कि इसको देखना पड़े गम और अवाओ हुए हैं तो इतना मेरे लिए परियाप्त है इस वज़े से एक हमें ये ले लिए हैं और रखे हुए हैं इसको हम आज फोड़ के देखते हैं जो कि हम खाते रहते हैं फिलहाल गाउं में रहने के बहुत खायदा है इस अब शेड़नों अब हैं ये जो है बेल पका हुआ है ये ये थे पकाव गई कि यह थंडा होता है खाने में कि देशी है यह कि इतने अतनों बड़े बात अब काफी बड़े बड़े आते हैं कि दो देशी है करें एंजकי शर्बत और बात मकंड़ना कि प्रिकते हैं कर दमार में अभी अजम्री अहीं कया है तो जब गर्मी आता है तब इसका य referee कि गिनने लगते हैं अ यह उस्टे यह वाला हिस्सरी मोजे अंदर के यह वाला हिस्सरी यह वाला उजातर ही अधिक मुझे तो यही अन में खाता हूं तो यही अधिक आने मुझा जाता है इसका यह वाला को प्रीक जो लगा रहा दिया है यह वाला मुझे मत करवात नहीं लगता है अगर लोग तो पूरा खाजाते हैं इसके फाइदे भी बहुत है इसके फाइदे भी बहुत है यह जान लेजिए फाइदे यह है कि पेट के कोई भी समय से हो पेट के कोई भी समय से हो यह दूर कर देता है बेल यह देखें यह वाला मुझे कड़ू नहीं लगता है कोपड़ी वाला खाने में वह वाला मुझे कड़ू लगता है हमें विटामीन विटामीन बीवन पाया जाता है और राइवा फ्लोवन और बीटा कारोटीन आयरान मैगनीसियम और इसने हाई ब्लड प्रेसर वो कंट्रोल करता है डाइबिटीज को कंट्रोल करता है और इसके हैं इसे शरीर में मोटापा चर्वियों भी खुब कम करता है दिल की बीमारी को मतलब दिल में कुछ प्राप्लम होता है उसको ये ठिक करता है ब्लड पी सप्लाई को तेज करता है ये दिखते हैं अग्जम साप कर दिया खाकर ये देखे हैं मैं इसमें स्रूप खा रहा हूं है और ये ये मैं ये ही खाता हूं इसे खुड़ी को